Next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। ये एक एडवांस मास्टरिंग लेक्चर है जो कि हम FL studio के सिर्फ स्टॉक प्लगइन से ही करने वाले हैं। मास्टरिंग सीखने से पहले मैं आपको दो चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट बता दूं। पहली चीज़, ये जॉनर बायस्ड नहीं होने वाला। फॉर एग्जाम्पल, जो भी टेक्निक्स, जो भी इंजीनियरिंग मैं यहाँ यूज़ करूँगा, वो चाहे आपका सैड सॉन्ग हो, चाहे रोमांटिक हो, चाहे कोई पार्टी सॉन्ग हो, कोई डांस नंबर हो, कोई हिप हॉप हो, कोई ड्रिल बीट हो, सबके ऊपर एग्जैक्टली सेम ही चीज़ चलती है। सिर्फ टेस्ट के हिसाब से हम ट्वीकिंग अलग अलग करते हैं, लेकिन जो कोर इंजीनियरिंग है वो एग्जैक्टली सेम होती है। इसलिए आप शुरुआत में ही मान लीजिए मैं कोई गाना सिलेक्ट करता हूं और आपको लगता है कि ये गाना मेरी फील का नहीं है तो शायद मैं इससे मास्टरिंग नहीं सीख पाऊंगा, तो ऐसा नहीं है। आप उसे बीच में ही छोड़ देंगे और हज़ारों मिक्सिंग, हज़ारों मास्टरिंग के लेक्चर्स देखने के बाद भी आप कंफ्यूज रहेंगे। अगर आज का लेक्चर, ये एडवांस लेक्चर अगर आपने दिल से कॉपी पेन लेकर नोट करते गए, एंड तक सुनते गए, तो डेफिनेटली आपकी सारी मास्टरिंग की जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं आज सॉल्व हो जाएंगी। दूसरी चीज़, मास्टरिंग के दौरान मैं ये नहीं करने वाला कि प्लगइन्स लिए और मैंने बताया ठीक है बस ये नॉब घुमा दो, ये प्रीसेट ले लो, यहाँ से ये ले लो। नहीं, जैसा कि मैंने पहले कहा, ऑडियो इंजीनियरिंग, हम कंप्लीट इंजीनियरिंग के हिसाब से चलेंगे। हम अपना बेस स्ट्रॉन्ग करेंगे एडवांस लेवल तक और सीखेंगे किस तरह से मास्टरिंग होती है। ये सॉफ्टवेयर बायस्ड नहीं है। आप ये सेम टेक्निक्स किसी और में भी कर सकते हैं, पर यहाँ मैं FL studio के स्टॉक VST से करने वाला हूँ क्योंकि बहुत सारे कमेंट्स में मुझे आया था। आने वाले वक्त में हो सकता है मैं दूसरे सॉफ्टवेयर में भी ये बताऊँ। So without further ado let's start. मेरा सॉन्ग आया था Badshah, आपने सुना होगा, जिन्होंने नहीं सुना वो जाके सुनिए YouTube पर और Spotify पे जाकर ज़रूर सुनिएगा। आपको साउंड क्वालिटी अच्छी लगेगी और मेरी Spotify की प्रोफाइल स्ट्रांग हो जाएगी। चलिए मैं यहाँ जाता हूँ। यहाँ पड़ा है मेरे पास मिक्स। तो मास्टरिंग से पहले ही मेरे पास मिक्स होना चाहिए। वो क्या है, सबसे पहले मैं इसे अपने सॉफ्टवेयर में ले जाता हूँ और यहाँ मैं आ गया हूँ। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको ऑलरेडी पता भी होगी, पर मैं फिर भी बता देता हूं। अगर आपके मिक्स के अंदर कोई भी इशू है, कोई भी गलती है, कोई भी प्रॉब्लम है, वो मास्टरिंग से सॉल्व नहीं होने वाली, वो मिक्स के दौरान ही आपको सॉल्व करनी पड़ेगी। मास्टर और मिक्स में मेन जो डिफरेंस है वो यही है कि जो मैंने मिक्स के अंदर किया अब उसी को मैं हल्का सा एनहेंस करूंगा मास्टरिंग के दौरान। दूसरी चीज़, मास्टरिंग सिर्फ लाउडनेस नहीं है, मास्टरिंग बहुत सारी चीज़ों से रिलेटेड है। आपकी टोन, आपकी ओवरऑल डायनामिक्स, आपका हार्मोनिक्स, आपकी स्टीरियो विड्थ, ये सारी चीज़ें काउंट होकर मास्टरिंग होती है। सिर्फ लाउडनेस नहीं। बहुत लोग मास्टरिंग को सिर्फ लाउडनेस के ही पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, तो फिर तो आप सिर्फ नॉब घुमा दीजिए या घर पे जो भी गाना सुन रहे हैं ज़्यादा वॉल्यूम पे सुन लीजिए, मास्टरिंग हो गई। इसलिए मास्टरिंग सिर्फ लाउडनेस नहीं है। अब यहाँ पर मैं मिक्स करके आया हूँ और सबसे पहले मैं यहाँ सुनता हूँ।
सियासत का वो में जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, पास मारे तेरी सोच तेरा मन जाने, अश्लील हालत का पर्दा जला दूं की के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। Badshah।
नाइस। अब पहली चीज़ आपको मैं बता दूं, ये मिक्स किस पे हुआ है। ये ऑलरेडी जब गाना बना था, JBL के 104 स्पीकर्स हैं, 8-9 हज़ार में आ जाते हैं, उसी के ऊपर प्रोड्यूस है, उसी के ऊपर मिक्स है, उसी के ऊपर मास्टर्ड है। तो उन पर्टिकुलर स्पीकर से जितनी क्वालिटी हम अचीव कर सकते हैं वो करने की कोशिश की है। आप जाकर स्पॉटिफाई पर, यूट्यूब पर चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास मिक्स है, मास्टर चेन नहीं, यानी कि मैंने मिक्स जो है थोड़ा हेडरूम प्रिजर्व करके यहाँ मैं ले आया। आप देख सकते हैं हमारे पास अच्छा खासा यहाँ पर हेडरूम है, मीटर्स में चेक करने की ज़रूरत नहीं, हमें विजुअली ही नज़र आ रहा है। अब यहाँ पर मैं शुरू करूँगा मेरी मास्टरिंग की जो चेन है। ऑब्वियसली सबसे पहले मैं लूँगा एक EQ। मैं यहाँ जाता हूँ और मैं लेता हूँ एक पैरामीट्रिक EQ। अब मैंने ये क्यों लिया है, मैं थोड़ा सा इसे बड़ा भी कर दूँ। सबसे पहली चीज़ है कि जो थोड़े बहुत इश्यूज़ हैं सब्ट्रैक्टिव EQ के दौरान मैं कट करूंगा। जो चीज़ें मुझे नहीं चाहिए, जो फ्रीक्वेंसीज जो मुझे नहीं चाहिए वो मैं कट कर दूंगा। बूस्ट हम अगले स्टेप में करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ जाता हूँ, मैं यहाँ से जाता हूँ टाइप और मैं जाता हूँ एक हाई पास, और यहाँ से मैं ऑर्डर इसका काफ़ी टाइट कर लेता हूँ। आप चाहें तो यहाँ से प्रीसेट ये भी होता है 20, 30, 40 के इस तरफ से वो 40 हर्ट्ज़ कट कर देगा और हायर साइड पे 18,000 हर्ट्ज़। चलिए मैं ये तकरीबन ये लेके देखता हूँ। अब हम यहाँ से तो ठीक है, हम मड काटते हैं, वहाँ से थोड़ी सी एयर साफ कर देते हैं। ये करने का रीज़न क्या है? ऑब्वियसली हमें कहने को है कि मैं 20 से 20,000 सुन सकता हूँ, पर 18-19 साल की उम्र क्रॉस करने के बाद हम काफ़ी अपनी जो हियरिंग कैपेसिटी है वो काफ़ी हम लूज़ कर चुके होते हैं और बिल्कुल 20 और बिल्कुल 20,000 टेक्निकली हम सुन भी नहीं पाते और समझ भी नहीं पाते। दूसरी चीज़, अगर आप सुन और समझ भी सकते हैं तो भी वो काम की नहीं है। किसी दिन आप एडिसन में या किसी भी और साइन जनरेटर में जाके देखिएगा, 18,000 एंटर, सिर्फ 18,000, 19,000, 20,000, 18,500, ये सुन के देखिएगा, आप खुद ही इतने परेशान हो जाएंगे वो पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसीज को सुन के कि आप समझ जाएंगे हाँ ये मेरे काम की है भी नहीं अगर गाने के अंदर हो, राइट। तो साफ कर दिया। अब साफ करने का फ़ायदा क्या हुआ, जब मैं इसको बाद में लाउड करूंगा, जब मैं इसमें हार्मोनिक्स ऐड करूंगा, जब मैं कंप्रेशन करूंगा, तो कुछ ऐसी फ्रीक्वेंसी जिनका काम ही नहीं था वो बीच में है ही नहीं, जिस वजह से मुझे हल्का सा हेडरूम और मिल जाता है, राइट। यानी कि कहने को ये है कि इस कमरे में बहुत से लोग खड़े थे, बहुत ज़्यादा भीड़ थी, जो म्यूजिशियन नहीं थे मैंने उन्हें कहा कि आप तो म्यूजिशियन नहीं हो, फिलहाल ये म्यूजिशियंस की मीट है, आप बाहर जा सकते हैं। जो लोग इंपॉर्टेंट नहीं थे, जो फ्रीक्वेंसीज इंपॉर्टेंट नहीं थी, वो कमरे से बाहर गई और अब हमारे पास आराम से बैठने को, बातचीत करने को और कुछ काम करने को अच्छा स्पेस है।
इस हिसाब से आप समझ सकते हैं।
में जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, पास मारे तेरी सोच तेरा मन जाने। अश्लील से जलील का सफर बहुत छोटा है, कब्र में लेटा में
चलिए 29-30 के अराउंड मैंने लोज के काट दी है। इससे नीचे इससे आगे या पीछे अगर आप बहुत ध्यान से सुने, आपको मेन चीज़ क्या है, जिस भी तरह का गाना हो, मैंने आपको पहले ही बताया ये लेक्चर जो है ये जॉनर बायस्ड नहीं होने वाला। आपका जिस भी तरह से सॉन्ग है ऑब्वियसली उसमें लोज होंगे, मिड होंगे, हाई होंगे। तो आपने पहले ये देखना है कि मुझे कितना लो चाहिए, क्योंकि इतनी ज़्यादा रंबल या इतनी ज़्यादा मुझे क्रिएट नहीं करनी है कि किसी के सब वूफर में या किसी का कुछ ऐसा स्पीकर है जो थोड़ा सस्ते ब्रांड का है और एक ही ड्राइवर से सब कुछ वो पाने की कोशिश कर रहा है, तो बहुत अजीब सी वो आपस में इंटरफेरेंस हो रही है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं वो लो फ्रीक्वेंसीज ही होती हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ से सुन के कि ठीक है 30-31 तक मैं इसे आराम से काट सकता हूँ। कुछ गानों में 40 तक भी जाता हूँ, डिपेंड करता है, पर 30, 35, 32, 28 ये एक अच्छी रेंज है।
में जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, पास मारे तेरी सोच तेरा मन जाने।
चलिए तकरीबन 18,000 हर्ट्ज़, 18K hertz आप कह सकते हो, किलो हर्ट्ज़ मैं यहाँ से कट कर दिया है। ठीक है, डन। अब मैं यहाँ से कुछ भी बूस्ट करने से पहले मैं थोड़ी सी कंप्रेशन चाहूँगा। मैं यहाँ पर देख सकता हूँ मेरी जो डायनामिक रेंज है काफ़ी ज़्यादा है। ये बिल्कुल लाउड पार्ट हो गया, ये बिल्कुल क्वाइट पार्ट हो गया। डायनामिक्स जैसा मैंने आपको पहले भी बताया बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। कंप्रेशन जो है मिक्स के दौरान, मास्टर के दौरान, प्रोडक्शन के दौरान, साउंड डिज़ाइन के दौरान आपको इसका बेस पता होना चाहिए। आपको beginner to intermediate to advance level compression का हमेशा पता होना चाहिए। कंप्रेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है और बहुत सारे लोग, एडवांस लोग भी इसे कभी कभी निगलेक्ट करते हैं, जिस वजह से वो क्वालिटी ऑडियो की नहीं आ रही होती जो हम एक्सपेक्ट करते हैं। डायनामिक रेंज हम यहाँ पर देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा। जिन लोगों को नहीं मालूम, मैं वैसे ये एडवांस लेक्चर है मैं लेके चल रहा हूँ। सबसे मेरी पूरी ऑडियो का सबसे लाउड पार्ट और सबसे क्वाइट पार्ट, इस दोनों के अंदर जो डेसिबल्स का डिफरेंस है वो मेरी डायनामिक रेंज है कि एक हो इतना ज़्यादा लाउड है और इतना कम है, राइट। अगर ये ऐसा है, इतनी ज़्यादा इसके अंदर डिस्टेंस है, तो बहुत गाना ऊपर नीचे ऊपर नीचे सुनेगा, जो मुझे परेशान भी करेगा और वैसे भी कंसिस्टेंसी नहीं होगी मेरे गाने के अंदर। तो कंप्रेशन का क्या काम है? डायनामिक रेंज को कम करना। ठीक है, जो इतना ज़्यादा था मैं उसे पास ले आया। अब यहाँ पर लोग गलती क्या करते हैं, ओवरडू कर देते हैं। एक लाउड पार्ट है, क्वाइट पार्ट है और दोनों को पकड़ के बराबर कर दिया। इतनी ज़्यादा डायनामिक रेंज कम नहीं करनी है, क्योंकि मुझे ग्रूव भी तो चाहिए। मुझे गाने के अंदर जो मैंने जानबूझ के कुछ एक्सप्रेशंस छोड़ेगी, दारे रा, तारा रे रो, वो तो कुछ जानबूझ के भी मैंने अप डाउन किया है। अगर आप इतना ओवरडू कर देंगे तो जो फील है, जो ग्रूव है, जो आर्टिस्ट ने, वोकलिस्ट ने, इंस्ट्रूमेंटलिस्ट ने जानबूझ के वो डायनामिक्स छोड़े हैं ऊपर नीचे, वो भी आप क्रश कर देंगे, इसलिए ओवर क्रश नहीं करना। चलिए हम लेते हैं एक कंप्रेसर, और वैसे मेरा जो स्टॉक कंप्रेसर है वो मेरा फेवरेट है, फ्रूटी कंप्रेसर, लेकिन ऑब्वियसली पढ़ाते वक्त विजुअली नहीं दिख रहा होता उसमें, तो मैं यहाँ पर लिमिटर वाला ले लूँगा। एग्जैक्टली सेम चीज़ है दोनों में। अब यहाँ से मैं कंप्रेसर यूज़ करने के लिए सबसे लाउड पार्ट पे जाऊंगा, यानी कि जहाँ मेरा ड्रम्स है।
जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, बास मारे तेरी।
ठीक है, तो सबसे पहले मैं जाता हूँ रेशो में। रेशो तकरीबन जो रखूँगा वो आप हिंट पैनल में देख सकते हैं, 2 से 2.5, 3 हद। मैं यहाँ पर 2 2.25 ही रखूँगा। चलिए 2 2:1, 2.2:1 is enough, क्योंकि हो सकता है अभी मैं एक और कंप्रेसर भी लूँ थोड़ी सी टोन ऐड करने के बाद। धीरे धीरे मैं थ्रेशोल्ड नीचे लेके जाऊंगा और जहां मेरा गेन रिडक्शन सिर्फ 1-2 dB, 1-2 dB हो, मैं वहीं तक लेके जाऊंगा, इससे ज़्यादा नहीं।
जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, बास मारे तेरी सोच तेरा मन जाने। अश्लील से जलील का सफर बहुत छोटा है, कब्र में लेटा वो दफन जाने। गिरगिट शर्माए तेरे टैलेंट से, जलालत का पर्दा जला दूं प्रोपेलेंट से। मर गए जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, बास मारे तेरी सोच तेरा मन जाने। बादशाह लुड़ी के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़। मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह
आप देख रहे हैं जहां जहां मेरे ट्रांजिएंट्स आ रहे हैं, मेरे किक के और स्नेयर के, सिर्फ वहीं वहीं मैंने हल्का हल्का किया है गेन रिडक्शन। जो नीचे वाली अभी फ़िलहाल छोड़ दी है, क्योंकि अब मैं थोड़ा सा बूस्ट करूँगा, फिल्टर यूज़ करूँगा, कोई EQ use करूँगा, थोड़ी सी मैं सैचुरेशन लूँगा, उसके बाद देखते हैं किस तरफ मेरी ऑडियो जाती है, फिर एक और कंप्रेशन मैं लेने वाला होऊंगा। थोड़ी सी और देखते हैं।
के व्यक्तित्व
अब यहाँ बात करते हैं मेरी अटैक की। फ़िलहाल मैं जो अटैक है वो मैं थोड़ा इतना रखूँगा, क्योंकि मैं अपने ट्रांजिएंट्स को प्रिजर्व करना चाहता हूँ। <clears throat> जब हमने अटैक एकदम ज़ीरो रख दिया, यानी कि मेरी जो कंप्रेशन है बिल्कुल ज़ीरो से ही, जैसी मेरी किक आई वहीं पे कंप्रेशन ऑन हो गया, तो जो टक करके वो आई थी वो भी कंप्रेस हो गई, टक करके मेरी किक आई थी वो भी कंप्रेस हो गई। मैं चाहता हूँ कि मेरा बाकी जो ऑडियो चल रही है वो थोड़ी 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 कंप्रेस हो, लेकिन जो मेरी टक टक, जो मेरी किक्स, मेरी स्नेयर, ये जो कुछ मिली सेकंड के लिए आती है चले जाती है, ये कंप्रेस ना हो, ये थोड़ी पंच रहे। तो हम क्या करते हैं, थोड़ा सा जो अटैक है, थोड़ा सा जो कंप्रेशन का डिले है वो बढ़ा देते हैं। उससे क्या होता है कि मेरी किक आई, उसके बाद गाना चला, फिर कंप्रेशन स्टार्ट हुआ, तो किक का जो ट्रांजिएंट है वो थोड़ा सा प्रिजर्व हो जाता है।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का मैं
ठीक है, फिलहाल इनफ। अब मैं यहाँ से जाता हूँ और यहाँ पर मैं एक EQ लूँगा। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि यहाँ जो EQ मैं लेने वाला हूँ, जिनके पास लेटेस्ट FL studio है वो ये जानेंगे, जिनके पास थोड़ा पिछला FL studio है उनके पास ये लीनियर फेज नहीं होगा। और जिनके भी ये लीनियर फेज वाली ऑप्शन नहीं नज़र आ रही वो टेंशन मत लीजिए। मैंने भी पूरी ज़िंदगी जब ये यूज़ किया है तो बिना लीनियर फेज ही किया था, जब मेरे पास एक्सटर्नल प्लगइन्स खरीदने के पैसे नहीं होते थे और जब मुझे लगता भी नहीं था कि लीनियर की इतनी ज़रूरत है। तो जिनके पास ये ऑप्शन है हम लीनियर फेज ऑन कर देंगे। अब लीनियर फेज है क्या चीज़? लीनियर फेज EQ जो है वो CPU के ऊपर थोड़ा सा हैवी होता है, थोड़ी सी लेटेंसी आती है, ये ऑब्वियसली इसका कॉन है, लेकिन ये लीनियर फेज फिल्टर्स यूज़ करता है। मतलब जब सिग्नल फिल्टर के थ्रू जाता है तो सभी फ्रीक्वेंसीज, सभी मीन्स सभी frequencies same time delay experience करती है, जिसे हम प्योर टाइम डिले भी कहते हैं। उससे फ़ायदा क्या होता है, जो हमारी वेव शेप है, ये पूरे सॉन्ग की वेव शेप जो है वो प्रिजर्व रहती है और फेज शिफ्ट जो है वो कलर नहीं कर सकते, इसलिए हम यूज़ करते हैं लीनियर फेज EQ। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ लीनियर फेज ले लिया है। लेटेंसी की मुझे कोई इशू नहीं है क्योंकि मास्टरिंग में यूज़ कर रहा हूँ और बिल्कुल नई प्रोजेक्ट फाइल के अंदर मैं एक नई वेव फाइल लेके आया हूँ और कुछ भी किसी भी मिक्सर चैनल के अंदर कुछ है ही नहीं, तो मेरा CPU के ऊपर लोड ही नहीं है, जो आप ऊपर देख भी सकते हैं, राइट। अब
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़
जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, आपका मिक्स बहुत अच्छा होना चाहिए, तभी मास्टर से हम और एनहेंस कर सकते हैं। मिक्स की जो प्रॉब्लम है, मिक्स में जो इशू है वो मास्टर से सॉल्व नहीं होते। तो आपको कहीं भी अगर कुछ इशू लग रहा है कि ये मेरा स्नेयर थोड़ा लाउड है, तो ये नहीं मैं यहाँ से EQ से या कुछ करूँगा, मैं वापस मिक्स में जाके ही स्नेयर अप डाउन करूँगा। आप यहाँ देख सकते हैं टोनल बैलेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है मास्टरिंग के दौरान, और मैंने मिक्स के टाइम ही काफ़ी कोशिश की है, आप देख भी सकते हैं।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही
थोड़े से मैं हाई सेट करना चाहूँगा इसमें, जो तकरीबन आप लगा लीजिए मैं 4-5 हज़ार के आसपास से शुरू।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही
आप देख रहे हैं वोकल और जो उसकी हैट है, जो हाइस है थोड़ी सी, उसमें हल्की सी एनर्जी आ गई। अगर मैं यहाँ पे आपको ऑन ऑफ करके सुनाऊं, देखिएगा, ऑफ,
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़।
बहुत स्लाइट। अब एक और चीज़ है, मैं आपको ये बता दूं, अगर आपको लाइफ में कभी भी, रिस्पेक्ट टू एवरीवन, कभी भी कोई मास्टरिंग इंजीनियर ऐसा दिखता है कि जिसने इतना छेड़ रखा है EQ, तो उससे पैसे अपने वापस ले लीजिए, वो मास्टरिंग इंजीनियर फिलहाल एक्सपीरियंस नहीं है। ये जो इतना ज़्यादा EQ, जब हम कोई फैब फिल्टर की देखते हैं या और कोई, या इसी EQ की ऐड देखते हैं कि आज ही खरीदिए, ब्लैक फ्राइडे है, तो इस तरह से हमें शेप्स बनाई रखी होती हैं, वो सिर्फ लुक दिखाने के लिए कि देखो कितने सारे बैंड हैं, ऊपर नीचे हो जाते हैं, लेकिन टेक्निकली हमें बहुत ही सटल, बहुत ही आराम से करना होता है।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज।
तकरीबन 300 हर्ट्ज़ के अराउंड जो है, मैं ये नहीं चाहता कि इसको थोड़ी बॉक्सी फील हो, लेकिन यहाँ पर मुझे हल्का सा चाहिए, थोड़ा सा मैं बूस्ट करना चाहता हूँ, जो सिर्फ मैं 1-1.5 dB ही अराउंड इसे उठाऊंगा।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही दे
दूसरी चीज़, आपका जो आउटपुट सोर्स है जिससे आप मिक्स, मास्टर या प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसके ऊपर भी डिपेंड करता है। फ़िलहाल मैं हेडफोन्स यूज़ कर रहा हूँ, आप कोई बेसिक स्पीकर्स यूज़ कर रहे होंगे, या जैसे ये गाना जब मैंने अपलोड किया था उस वक्त मैंने JBL 104 use किया है, आप शायद एडम, जेनलैक, बड़े से बड़ी चीज़ यूज़ कर सकते हैं। तो जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसके ही <clears throat> response के हिसाब से ही आप ये सब ट्वीकिंग करेंगे। लेकिन फाइनल अगर अपना गाना है अपलोड करने से पहले, या किसी और का सॉन्ग है, किसी और को आप ऑडियो सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उनको भेजने से पहले <clears throat> 2-3 अलग अलग ऑडियो सोर्सेज पे अपना जो मास्टर है वो चेक कर लें।
के
अब हम थोड़ी सी सब्ट्रैक्टिव EQ भी करेंगे। मैं ज़्यादा रेजोनेंसेस इसमें से नहीं काटूंगा क्योंकि कोशिश मैंने की है मिक्स के दौरान ही, और वैसे भी मास्टरिंग के दौरान हमें ओवरडू नहीं करना है कि 3-4 स्पाइक्स मैंने ढूंढ के नीचे कर दी, ओवरऑल एसेंस, ओवरऑल एनर्जी भी डाउन हो जाती है। तो हल्की सी मैं एक या दो ही रेजोनेंसेस जो बहुत ज़्यादा ही हार्श होंगी, जो हमें मालूम है किस तरह से कोई भी बैंड हम बूस्ट करते हैं, लेफ्ट राइट करते हैं और रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी जो है रेजोनेंस ढूंढते हैं।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़।
आप देख रहे हैं वोकल्स काफ़ी अच्छे से मिक्स हो रखे हैं, एकदम सिट इन the mix है। जब अकेले वोकल आए मैंने लेफ्ट साइड पूरा किया है, कोई भी मुझे वहाँ पर हार्श फ्रीक्वेंसी ज़्यादा नहीं सुनाई दी है। जो हल्की हल्की आपको विस्लिंग सुनी है इतनी तो डेफिनेटली होती है।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने
यहाँ हल्का सा मुझे, अब देखिए मैं कितना डाउन करूँगा, मुझे कोई बहुत बड़ी नॉच नहीं कर देनी है, याद रखिएगा ये मास्टर है, बस 1.5 dB 2 dB, चलिए बहुत है इतना।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का मैं,
तकरीबन 4000 से
टूटी हुई सियासत का वो, बिकते नंगे
अब मेरी अगर लो देखें तो बहुत ही मैंने टोनल बैलेंस एकदम बढ़िया सा रखने की कोशिश की है अपनी, और जो मेरी किक है, जो मेरी बेस है, दोनों अच्छे से साइड चेन भी हो रखी हैं एक दूसरे के साथ, वो ऐसी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं कर रहा। वैसे हम मिड साइड प्रोसेसिंग भी आगे अभी जाकर देखेंगे।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का मैं, घुटी हुई सियासत का वो।
डन, EQ done है। अब यहाँ पर मुझे क्या करना है, मैं हल्की सी यहाँ पे डिस्टॉर्शन ऐड करना चाहता हूँ, हल्की सी हार्मोनिक्स में ऐड करना चाहता हूँ। तो मैं क्या लेने वाला हूँ यहाँ पर, एक blood overdrive, Fruity blood overdrive. इसको थोड़ा करते हैं नीचे, ये बड़ा हो सकता है, नहीं, अच्छा रिसाइजेबल नहीं है। सो ब्लड ओवरड्राइव मेरा एक बहुत ही फेवरेट है। इसके अलावा एक हमारे पास फास्ट डिस्क भी होता है, वेव शेपर भी होता है, वो भी काइंड ऑफ ये काम करते हैं। लेकिन जो ब्लड ओवरड्राइव है वो खासकर गिटार्स पे, कभी कभी थोड़ी सी हार्श वोकल्स पे, और अगर अच्छा खासा मेरे पास हेडरूम है तो मास्टर पे बहुत ही अच्छा काम करता है अगर हम बहुत सटल इसे यूज़ करें। मैं फिलहाल आपको फ्रूटी ब्लड ओवरड्राइव के बारे में एक ओवरऑल बता दूं कि ब्लड ओवरड्राइव जो है ऑडियो सिग्नल फ्लो इसके थ्रू कैसा है। पहले बैंड पास फिल्टर, फिर प्री एम्प, फिर दो पोल लो पास फिल्टर जो कि पोस्ट फिल्टर है, पोस्ट गेन से गेन रिड्यूस और इवेंचुअली डिजिटल क्लिपिंग। बिना प्री एम्प यूज किए भी आपके मिक्स को एक अपवर्ड कंप्रेशन मिलता है इंडिपेंडेंट फ्रीक्वेंसी बैंड्स पर। जो एक्चुअली कंप्रेशन है वो किसी नॉन लीनियर सिग्नल रिस्पॉन्स की वजह से है, किसी भी वैक्यूम ट्यूब कंप्रेसर की तरह। तो आइए हम क्या करने वाले हैं, बहुत हल्का सा बस कलर, मैं यहाँ पे बिल्कुल प्रीएम्प छेड़ ही नहीं रहा, देखिएगा
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़।
थोड़ा सा देते हैं
बादशाह लुटी हुई रियासत का मैं, घुटी हुई सियासत का वो।
ना, नाइस। अब मैं यहाँ से एक लेता हूँ मैक्सिमस। हम फिलहाल लिमिटिंग इसके अंदर भी कर सकते हैं, बट मैं चाहूँगा बिल्कुल मेरे फाइनल जो बिल्कुल लास्ट जो मेरा मास्टर चेन के अंदर प्लगइन होता है वो लिमिटर होगा। ये बिल्कुल लास्ट में है, ये देखिए, और मैं फ़िलहाल इसे ऑफ कर रहा हूँ। मैंने सिर्फ लिया है सिर्फ आपको ये बताने के लिए कि मैं लिमिटर से लिमिटिंग करूँगा, मेरे इससे नहीं। हम इससे भी कर सकते हैं, ये पकड़ा और मैं इसे नीचे कर दूंगा, लेकिन मैं उससे अचीव करना कोशिश करूंगा सो that आपको जो मैं बता रहा हूँ ऑडियो इंजीनियरिंग के हिसाब से मैं एक एक पूरी मास्टर चेन समझ सकें कि एग्जैक्ट वो चीज़ क्या है।
मैक्सिमस से पहले मैं एक कंप्रेसर और लेना चाहूँगा। अब मैं देखना चाहता हूँ कि मेरा जो सॉन्ग है वो कहाँ फ़िलहाल पहुँच गया है। मैक्सिमस नहीं,
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का, मैं घुटी हुई सियासत का, वो बिकते नंगे जो बाजारों में, क्यों दल्ले बैठे गीतकारों में। सीखने में वक्त जाया, भूखे पेट गीत बनाया, प्रमोशन के पैसे ना इक्का दुक्का लाइक आया, इज्जत दो जिंदे को, उड़ते उस परिंदे को।
ठीक है, मैंने हल्का सा कंप्रेस और किया क्योंकि अब ऑलरेडी डायनामिक रेंज काफ़ी कम हो चुकी थी, लेकिन मैंने जैसे आपको बताया है कंप्रेस क्रश नहीं करना है, ओवरडू नहीं करना है। बहुत ध्यान से सुन सुन के। रीज़न, मेरी किक स्नेयर लाउड है, पूरे गाने का लाउडेस्ट पार्ट मेरी किक होती है, वो मैं जानता ही हूँ। क्या मैं किक को अगर 1 dB compress कर दूँ मेरे गाने पे फ़र्क पड़ रहा है? बहुत ध्यान से मैं सुनता रहूँगा, शायद नहीं पड़ रहा। अगर नहीं पड़ रहा तो 1 dB मेरे पास जगह और मिल गई है। फिर मैंने हल्की सी और कंप्रेस करके देखा कि 2 dB, ये चलो थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा सा वापस चले, कुछ तो ऐसा कितना तो मैं कंप्रेस कर सकूं कि मेरे गाना मुझे आपस में ग्लू भी लगना शुरू हो जाए, मतलब एक सही एक दूसरे के साथ सब जुड़ा हुआ लगने भी शुरू हो जाए, और मेरे पास थोड़ी थोड़ी और स्पेस भी बननी शुरू हो जाए, क्योंकि बाद में मुझे लिमिटिंग भी करनी है, मुझे थोड़ा लाउड भी करना है। अब जितना मैंने कंप्रेस किया, हल्का सा मैंने गेन दिया है। मैं जो है कंप्रेसर के गेन के साथ ज़्यादा नहीं छेड़ता हूँ, 1.5 2 dB, 2 dB, 2.5 dB, ये नहीं है कि बहुत ज़्यादा मैंने क्रैंक अप कर दिया, नहीं।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का, मैं।
एक वेव शेपर लूँगा मैं, बहुत मुझे ऐसी फील आ रही है कि थोड़े से मैं और हारमोनिक्स जो है एक्साइट कर सकता हूँ।
जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, dynamics, saturation, compression, saturation, harmonics, ये चीज़ें जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओवरटोन्स, ये किस तरह के वर्ड्स हैं आप जाके अकेले अकेले पढ़ते भी रहिए अगर आप एडवांस लेवल पे फ़िलहाल नहीं हैं। और मैंने आपको बताया है ये एक एडवांस लेक्चर है और इससे आपको एक ओवरऑल पता लगेगा 0 से एंड तक, और बाद में हम सब कुछ ऑफ और ऑन करके भी सुनेंगे कि कितना ह्यूज डिफरेंस इसके अंदर आ चुका है। तो मैं बार बार कंप्रेशन और फिर सैचुरेशन को इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दे रहा हूँ? परसीव्ड लाउडनेस की वजह से। आजकल नहीं, पिछले कुछ वक्त से ही एक बड़ा शोर मचा हुआ है LUFS, sir -14 LUFS तो यूट्यूब का होता है, मैं -14 LUFS भी अपलोड करता हूँ, लोगों का लाउड सुन रहा होता है, मेरा लाउड नहीं सुन रहा होता। चाहे उसका जितना मर्जी लाउड था, यूट्यूब ने उसे भी -14 पे दबा दिया था, मेरा भी -14 पे था। उसका लाउड क्यों बज रहा है, मेरा लाउड क्यों नहीं बज रहा है? उसका मेन रीज़न है साउंड की परसेप्शन। परसीव्ड लाउडनेस एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि जो मैं अपने स्टूडेंट्स को किस तरह से हमेशा समझाता हूँ कि एक थोड़ा फैटी आदमी है, मोटा आदमी कह सकते हैं, जिसकी बाजुएं 16 इंच की आर्म्स हैं लेकिन फैट जैसी। दूसरा एकदम लीन मसल वाला बंदा है, उसकी जो आर्म्स हैं वो 15 इंच है। तो अगर हम वैसे साइज़ नापें पीक मीटर के हिसाब से तो जो मोटा आदमी है वही ज़्यादा बढ़िया दिखना चाहिए। लेकिन जब हम उसकी RMS LUFS check करते हैं, मतलब टेक्निकली कि अंदर कितने फाइबर हैं, अंदर कितने हार्मोनिक्स हैं, तो वो जो लीन बाइसेप वाला आदमी है, चाहे वो 15 इंच का ही है, लेकिन जब उसकी हम तस्वीर खींचेंगे तो उस मोटे 16 इंच वाले से वो ज़्यादा अच्छा दिख रहा होता है। तो चलिए वेव शेपर बहुत हल्के से मैं अप लेके जाऊँगा, ओवरडू बिल्कुल नहीं करना। मास्टरिंग के दौरान कोई भी चीज़, EQ, compression, saturation, distortion, stereo width, limiting, यही मेन हमारे चीज़ें होती हैं। सटल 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 करना है, बहुत हल्का हल्का। कान आपके अच्छे से ट्रेन होने चाहिए, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है, राइट।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही
आप देख रहे हैं कि ऐसे लगता है कि पर्दे से कोई बाहर निकल आया, बहुत सटल। मैं ऑन ऑफ करके दिखाऊंगा, ये ऑफ है, चलते ही मैं आपको ऑन करूंगा, बीच में आप ध्यान से सुनिएगा, हेडफोन्स या मॉनिटर्स पे ही सुनिए प्लीज़। मैं आशा कर रहा हूँ कि अब तक जितना लेक्चर हुआ है आप मोबाइल पे यूँ नहीं देख रहे हैं, एटलीस्ट ईयरफोन्स तो लगा ही लीजिए। ये देखिए मैं ऑन ऑफ करता हूँ, फिलहाल ऑफ है।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का, मैं घुटी हुई सियासत का, वो बिकते नंगे जो बाजारों में, क्यों
बहुत हल्का। तो यहाँ मैं क्या चाहूँगा, देखिए मिड साइड प्रोसेसिंग 3-4 तरीके के साथ होती है। अगर आप एक्सटर्नल करना चाहें, जो मैं अगर मिड साइड EQ use करूं तो मैं Pro Q3 use करता हूं। जिनके पास भी Pro Q3 है वो जाके Pro Q3 master class Dev next level लिख सकते हैं। 0 to 100 मैंने उसके अंदर सारा ही बताया है। जो लोग इंटरनल यूज़ करते हैं वो पैचर यूज़ करते हैं कि एक पैचर लिया, पैचर के अंदर मैंने एक स्टीरियो इमेजर लिया, स्टॉक VST की बात कर रहा हूँ मैं। स्टीरियो इमेजर के अंदर ही एक प्रीसेट होता है मिड साइड वाला, वो लिया और दो EQ निकाल दिए। एक EQ मेरा मोनो देख रहा है, एक EQ मेरा स्टीरियो दिख रहा है, दोनों से थ्रू सिग्नल पास होता हुआ फाइनल मैंने उसके ऊपर आ गया। यहाँ मैं सिर्फ ये चाहता हूँ, हम ये इतना कुछ क्यों करते हैं, सिर्फ इतना चेक करने के लिए कि दुनिया अगर मेरा गाना मोनो में सुन रही है, दुनिया अगर मेरा गाना स्टीरियो में सुन रही है, तो दोनों को ठीक सुन रहा है, किक सुन रही है, स्नेयर सुन रही है, कुछ आपस में तो नहीं कुछ क्लैश हो रहा, वोकल लिरिक्स सब समझ आ रहे हैं, अच्छा लग रहा है, बेस आ रही है, ठीक है। तो कुछ ये तो नहीं है कहीं फेजिंग इशू आ गया है, कुछ अजीब सा कुछ तो नहीं, कुछ इस तरह का तो नहीं आ रहा है। तो हमारा मेन पर्पस ये होता है। अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, लो, और मैंने कर दिया सोलो। मैं सिर्फ बेस सुनूंगा और यहाँ से मैं ये बैंड देखूंगा कि मैं कितना रखता हूँ। मैं वहीं तक रखूंगा जहाँ सिर्फ मेरे पास लोज रह जाएंगे।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़
मैक्सिमस ऑफ था दोस्तों, ये किया मैंने ऑन। लो सोलो हो रखी है, अगर सोलो नहीं होगी,
के
सोलो ऑन करते ही सिर्फ बेस रह जाती है। अब कितनी चाहिए ये मैं यहाँ से देखूंगा। मैं इसे लेफ्ट राइट यहाँ से मूव करूंगा, आप हिंट पैनल में देख सकते हैं कितने हर्ट्ज तक मैं जा रहा हूँ उसका बैंड सेट करने को। जिंदा किसे न पैंदी लोड़। चलिए तकरीबन 104 हर्ट्ज, राइट। अब मैं यहाँ क्या करने वाला हूँ, मैंने लो मिड हाई, मैंने तीन बैंड्स बनाए। लो मैंने 104 तक रखा, 20 हर्ट्ज से 104। 20 कैसे है आप यहाँ पे देख भी सकते हैं। ये मेरा लो कट के ऊपर अगर मैं ये लेके जाता हूँ तो हिंट पैनल में लिखा हुआ है लो कट 20 हर्ट्ज, जो वैसे भी होता है 20 से नीचे हम क्या 20 भी आजकल ढंग से नहीं सुन पा रहे, अगर हम 18 के ऊपर है, मैंने आपको बताया है। अब मैं ये लो को यहाँ जब मैं जाता हूँ, ये हिस्सा जो आप देख रहे हैं स्टीरियो सेपरेशन, हम यहाँ विड्थ की बात कर रहे हैं, तो इसको मैं धीरे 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 राइट साइड ले जाऊंगा, मर्ज करता गया और एकदम वो कंप्लीट मोनो हो चुका है। यानी कि मेरे पूरे गाने का जो स्पेक्ट्रम था, जहां भी जो भी फ्रीक्वेंसीज थी किसी भी बैंड के ऊपर, 104 हर्ट्ज से नीचे वाली जो है वो मैंने टोटल ही मोनो कर दी है, राइट। अब मैं आता हूं मेरी मिड पे
व्यक्तित्व की बातें छोड़
और मैं आता हूं हाई पे। मैंने सोलो किया हुआ इसलिए अकेले अकेले सुन रहा है।
ठीक है, राइट। अब जब मैं मिड को यहाँ से राइट जाते हैं तो मोनो की तरफ जाते हैं, लेफ्ट जाते हैं, थोड़ी स्टीरियो सेपरेशन आनी शुरू हो जाती है, ठीक है। मैं जब इस तरह की कोई भी चीज़ करूँगा, जब मैं मिक्स के दौरान भी कुछ पैनिंग कर रहा हूँ, कोई मैं लेयर स्टैक कर रहा हूँ, कोई भी मैं कोई विड्थ की बात कर रहा हूँ, या मैंने कुछ मोनो कंपैटिबल वाइडर जैसा भी लिया है लेकिन उसे ओवरडू करने की सोच रहा हूँ, तो बार बार मुझे जो मेरा सिग्नल है वो मोनो करके चेक कर लेना चाहिए कि कोई फेज़ इश्यूज़ वगैरह तो नहीं है या कोई भी और प्रॉब्लम तो ना आ रही हो, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैं चाहे यहाँ से, वैसे अगर आपके पास ऑडियो इंटरफेस थोड़ी अच्छी क्वालिटी का है उसके अंदर मोनो का बटन होता भी है, वो क्लिक कीजिए, आपको मोनो में सुनने लगेगा, आपने क्लिक किया स्टीरियो में सुनने लगेगा, या फिर आप फाइनल जो मेरा सिग्नल है यहाँ से भी मोनो करके एक बार सुन सकते हैं, ठीक है। मैंने इसको फ़िलहाल किया मोनो,
के व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया के व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़।
हम सिर्फ मिड सुन रहे हैं इस वक्त।
मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे न पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का, मैं घुटी हुई सियासत का वो नंगे जो बाजारों में ते बैठे गीतकारों में। सीखने में वक्त जाया।
इक्का दुक्का लाइक आया,
कल
ठीक है। अब ये जो है मैंने अलग अलग क्या सुना, कभी मिड सुना, कभी लो सुना, कभी लो को मैंने बिल्कुल मोनो किया हुआ था, मिड को थोड़ा सा मैंने सेपरेट किया, हाइस को थोड़ा और किया, फिर थोड़ा वापस पे गया। वो मैं एक्चुअली क्या सुन रहा हूँ, मोनो किया हुआ मैंने फाइनल मेरा जो है, तो उससे मैं सिर्फ ये सुन रहा हूँ कहीं कोई फेज़ इशू तो वगैरह नहीं आ रहा, ठीक है, नहीं आ रहा है। वैसे भी मैंने मिक्स के दौरान ही ये कोशिश की होती है, बीच बीच में मैं चेक करता रहता हूँ। अब वापस मैंने इसको स्टीरियो कर दिया है, अब एक बार फिर से सुनते हैं।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा।
आप देख रहे हैं जो लोग हेडफोन्स में सुन रहे हैं किस तरह से वो एकदम भरा हुआ बहुत ही अच्छा सा। और मैंने इसकी प्रोडक्शन में कुछ भी ज़्यादा ओवरडू नहीं किया। अगर आप बड़े ध्यान से इत्मीनान से उसकी लेयर सुने, किक स्नेयर, एक मेलोडी, एक बेस, ठीक है, एक सब बेस है, एक थोड़ी मिड टोन वाली बेस है, वो ज़्यादा लेयर्स है ही नहीं।
के व्यक्तित्व की बातें छोड़ कैसा आया तिरछा मोड़, मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह लुटी हुई रियासत का मैं घुटी हुई सियासत का वो, बिकते नंगे जो बाजारों में की के
मैं सबसे लाउड पार्ट पे जाना चाहूँगा।
बादशाह, लुटी हुई रियासत का मैं, घुटी हुई सियासत का वो, बिकते नंगे जो बाजारों में क्यों दल्ले बैठे गीत।
मैं यहाँ से प्री गेन छेड़ रहा हूँ मेरे मास्टर का। प्री गेन और पोस्ट गेन में क्या फ़र्क है, जो ऑब्वियसली हमने जो सेटिंग की हुई है उसके बाद की नहीं, जो उस सीलिंग की। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहीं पे लिमिटिंग कर रहा होता और मैं इसे पकड़ता और मैं इसे चलिए यहाँ ले आता -1.5, ये मैंने क्या किया है, जो मेरी सील है, जो मेरी ये छत है, इस छत को मैंने -1.5 डेसिबल नीचे कर दिया। अब मैं नीचे से जितना मर्जी प्री गेन, जितना मर्जी मैं बढ़ता जाऊँ बढ़ता जाऊँ, हाइट बढ़ाने वाली गोली खाता रहूँ, मैं इसको क्रॉस नहीं करूँगा क्योंकि -1.5 में नीचे ले आया हूँ। लेकिन अगर मैं पोस्ट गेन छेड़ूंगा, उसका कहने का मतलब क्या है कि यहाँ तक जो आपका सिग्नल बन चुका था बन चुका था, अब इसके आगे को मैं बढ़ाना शुरू करूँ तो वो तो फिर वो मास्टरिंग हुई ही नहीं। तो मुझे यहाँ पे बस सबसे पहले मैं वापस से ऊपर कर दूं, क्योंकि मैं इससे लिमिटिंग नहीं, मैं एक अलग लिमिटर वहाँ पे लूँगा जो मैं ऑन कर रहा हूँ। और मैंने जब वो ऑन कर दिया है लिमिटर, तो जो मेरी सीलिंग है, जैसे मैंने अभी आपको एग्जाम्पल बताया -1.5, मैं 1.5 नहीं लेने वाला, मैं लेने वाला हूँ -1। आप हिंट पैनल में देख सकते हैं, मैं इसके ऊपर लेके जाता हूँ, हिंट पैनल में लिखा है -1 डेसिबल। अब ये -1 डेसिबल कहाँ से आया? देखिए पहले होता था -0.1, फिर आ गया -0.3, CD वाला ज़माना आ गया है जी, कैसेट से CD पे आए। फिर आ गया ये स्ट्रीमिंग वाला कि जी स्पॉटिफाई पे जाएगा, यही ऑडियो मैं रेंडर करूँगा, वो स्पॉटिफाई पे चली जाएगी, वो आईट्यून्स पे चली जाएगी, वो यूट्यूब पे चले जाएगी। और जितने भी ये प्लेटफॉर्म हैं ये अपने अपने कोडेक के हिसाब से अपनी अपनी फॉर्मेट्स में कन्वर्ट कर देंगे। ये नहीं है कि मैंने वेव डाली और सबके ऊपर आप वेव सुनते हैं, नहीं। इसी वजह से तो हमें ये लगता है कि विंक की क्वालिटी कुछ ऐसी है, गाना की थोड़ी बेटर है, स्पॉटिफाई पे ज़्यादा सुनता है, क्योंकि सबका कंप्रेशन जो है वो अलग अलग लेवल का है, राइट। तो जब वो इस तरह से कंप्रेशन करते हैं, जब एक कोडेक से दूसरे कोडेक में चेंज करते हैं, तो अगर मैं -1 रखूँगा, थोड़ा सा वो स्पेस है, थोड़ा जो मेरे गाने की अगर कहीं कहीं वो स्पाइक्स आ गई हैं तो वो चेंज ना हो। अगर मैं बिल्कुल 0 0 पे उनको मास्टर करके दे दूंगा तो पॉसिबिलिटी है शायद कुछ चेंज आ जाए कि यार यहाँ कुछ ऐसा सुनता है, वहाँ कुछ अजीब सा सुनता है। हम 0 0 करके स्पॉटिफाई अपने इंस्टाग्राम के ऊपर वैसी रील डाल देते हैं और आपने सुना होगा कुछ गाने बहुत ही फटे हुए से सुन रहे होते हैं, वो इस वजह से ही हो रहा होता है। तो ठीक है, -1 मैंने यहाँ रखी, कोई गेन मैं लिमिटर में फिलहाल नहीं दे रहा, मैं यहाँ से प्री गेन उठाने की कोशिश करूंगा। वापस कर दिया रीसेट।
बादशाह, लुटी हुई रियासत का मैं, घुटी हुई सियासत का वो, बिकते नंगे जो बाजारों में क्यों दल्ले बैठे गीतकारों में। हाँ, ओ।
सीखने में वक्त जाया, भूखे पेट गीत बनाया, प्रमोशन के पैसे ना इक्का दुक्का लाइक आया। इज्जत दो जिंदे को, उड़ते उस परिंदे को, चुन चुन के हैं शब्द बुने, निर्वस्त्र काया फूहड़ माया।
वस्त्र काया फूहड़ माया।
कल बैठे वो करने विचार, धरने पे गए हैं सिंगर चार। गाना बना लो वायरल करा लो, भीड़ है फ्री में वीडियो निकालो, हर मुद्दे को व्यू से तोले काले।
ये यहाँ से हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से हीट मैप ऑन हो जाता है। जो पुराने FL studio users हैं उनको मालूम है हीट मैप ही हुआ करता था हमारे EQ के अंदर, हिस्टोग्राम नहीं होता था। अब हिस्टोग्राम भी ऐड हो गया है, तो यहाँ से हम दोनों ऑन कर सकते हैं। मैंने सिर्फ फ्रीक्वेंसीज देखने के लिए बैंड्स मेरे किस तरह से चल रहे हैं, थोड़ा सा मैं
बादशाह लुटी हुई रियासत का, मैं घुटी हुई सियासत का।
एक्चुअली जहाँ पर वो ज़्यादा लाइट्स होती है एक्चुअली वहीं पे रेजोनेंस होने का खतरा होता है। बहुत ही अच्छी ये जो लाइटिंग सिस्टम इन्होंने बहुत साल पहले बना दिया था, बहुत ही बढ़िया चीज़ है वो, बट it's going great. थोड़ा सा मैं वापस EQ की तरफ क्यों आया, क्योंकि ओवरऑल हम अब अपनी फाइनल स्टेज पे आ चुके हैं, लिमिटर तक पहुंच चुके हैं, तो मैंने कहा थोड़ा सा मुझे चाहिए हाइज और मुझे अच्छी सी चाहिए थी।
बादशाह लुटी हुई रियासत का, मैं घुटी हुई सियासत का। वो बिकते नंगे जो बैठे गीतकारों में, काया फूहड़ माया।
वस्त्र काया फूहड़ माया।
कल बैठे वो करने विचार, धरने पे गए हैं सिंगर चार। गाना बना लो वायरल करा लो, भीड़ है फ्री में वीडियो निकालो।
अब हम आते हैं मेरी फाइनल लिमिटिंग की तरफ और मैं देखूंगा क्या मुझे इस गेन को उठाने की ज़रूरत है या नहीं। वैसे I am already very much satisfied. हम मोनो और स्टीरियो करके देख चुके हैं कि कोई फेज़ इशू है या नहीं है। हम स्टीरियो विड्थ देख चुके हैं, हम सब्ट्रैक्टिव EQ भी देख चुके हैं, एडिटिव EQ भी देख चुके हैं। कुछ फ्रीक्वेंसीज जो हमें नहीं चाहिए थी, परेशान कर रही थी, वो काट दी। कुछ फ्रीक्वेंसीज जो अच्छी थी, जो बूस्ट मांगती थी, थोड़ी सी हमने बूस्ट कर दी। डायनामिक रेंज ज़्यादा थी, उसको हमने थोड़ा सा कम कर दिया और हल्के हल्के हारमोनिक्स भी ऐड किए, वो भी दो अलग अलग सैचुरेशन या हारमोनिक्स वाले या डिस्टॉर्शन वाले प्लगइन लेकर। अब यहाँ से फाइनली मैं थोड़ी सी और लाउडनेस, वैसे मुझे मालूम ही है कि यूट्यूब ने तो दबा ही देना है, तो इससे ज़्यादा लाउड जाने की ज़रूरत है भी नहीं, पर चलिए मुझे कहीं किसी लाइव शो में या किसी गाड़ी में किसी दोस्त ने वैसे ही सुनना है, या ऑडियंस को वैसे भी देने के लिए, या वैसे भी सेव करके रखना ही है एक मेरे पास फाइनल मास्टर। तो देखते हैं,
काया फूहड़ माया।
वस्त्र काया फूहड़ माया,
कल बैठे वो करने विचार, धरने पे गए हैं सिंगर चार।
आप देख रहे हैं मेरी सिर्फ जो पीक्स हैं वही टच कर रही हैं, यानी मेरे पास अभी स्पेस है।
काया फूहड़ माया।
वस्त्र काया फूहड़ माया,
कल बैठे वो करने विचार, धरने पे गए हैं सिंगर चार। गाना बना लो, वायरल करा लो, भीड़ है फ्री में वीडियो निकालो। हर मुद्दे को व्यू से तोले, काले दिल वाले माइक पे बोले।
नाइस, बहुत बढ़िया। अब यहाँ से है कि मैं ओवरलाउड, देखिए अभी अगर आप ईयरफोन्स में सुन रहे हैं तो बड़े सही से डायनामिक सुन रहे हैं। मेरी किक, मेरी बेस बड़ी साफ आ रही है, वोकल एकदम क्लियर सुन रही है, कुछ ये नहीं है कि कुछ दब गया या कुछ क्लियर। आप कम वॉल्यूम पे सुनेंगे तो भी वोकल्स अच्छे सुन रहे हैं, ज़्यादा वॉल्यूम पे सुनेंगे तब भी वोकल्स अच्छे सुन रहे हैं। क्योंकि मैं हमेशा से मैंने ये कोशिश किया, don't be a part of that loudness war, और बहुत अच्छा हुआ है कि ये -14 ये वो ये दबाना शुरू कर दिए, सो that हम लाउडनेस की जगह परसीव्ड लाउडनेस को एक सीरियस लेना शुरू कर दें, कंप्रेशन और सैचुरेशन को सीरियस लेना शुरू कर दें। अब मैं यहाँ से और लाउड भी कर सकता हूँ, जो मैं थोड़ा ओवरडू कर दूंगा, जो मेरा मन फिलहाल नहीं है। अब हमारी जो मास्टरिंग है वो डन हो चुकी है। हम देख चुके हैं मेरी चेन में क्या था, EQ था, फिर कंप्रेसर था, एक और EQ लिया, मैंने थोड़ा सा डिस्टॉर्ट किया, उसके बाद मैंने हल्का सा फिर से कंप्रेस किया क्योंकि अब मैं टोन आ चुकी थी। तो जब हम एक्सटर्नल से करते हैं तो हम कई बार कोई टोनल एमुलेशन, कोई टोनल कंप्रेसर यूज़ करते हैं। उसके बाद मैंने हल्का सा वेव शेपर लिया, थोड़े से हार्मोनिक्स ऐड किए, फाइनल में मैक्सिमस पे गया। मैक्सिमस पे मैंने क्या किया, मेरी लोस जो थी बिल्कुल सब और काफ़ी उसको मैंने मोनो कर दिया, और बाकी को हल्का हल्का मैंने सुन सुन के स्टीरियो किया, लेकिन इस हिसाब से किया कि कोई फेज इशू ना आ जाए, कोई और प्रॉब्लम ना आ जाए। और फाइनली मैंने बड़े आराम से, बड़े सटल तरीके से थोड़ा सा लिमिट कर दिया। ये ही मेरी मास्टरिंग है। अब आप चाहे इसे स्टॉक प्लगइन से करें, एक्सटर्नल प्लगइन से करें, फ्री प्लगइन से करें, FL studio में करें, लॉजिक प्रो में करें, स्टूडियो वन में करें, एबल्टन में करें, किसी में भी करें, कोर इंजीनियरिंग यही है। अब हम ऑफ करके सुनते हैं, लाउडेस्ट पार्ट सुनेंगे,
में जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, बास मारे तेरी सोच तेरा मन जाने।
और अब हम सबको ऑन करके सुनते हैं।
में जिस्म की बदबू को तू रोकने का फन जाने, बास मारे तेरी सोच तेरा मन जाने। अश्लील से जलील का सफर बहुत छोटा है, कब्र में लेटा वो दफन जान। व्यक्तित्व की बातें छोड़, कैसा आया तिरछा मोड़। मरने पे ही देते व्यूज, जिंदा किसे ना पैंदी लोड़। बादशाह।
बात सही है, मरने के बाद ही हम व्यूज़ देते हैं।
तो ये थी advance mastering with stock plugins, और इसको कोर्स समझिए, बहुत दिल से समझिए कि हमें अगर ऑडियो इंजीनियरिंग का बेस मेरा स्ट्रांग होगा तो बहुत सारे VSTs खरीदने की ज़रूरत नहीं है, बहुत कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये -8 -9, वैसे मेरा जो मैंने अपलोड किया था -10 अप्रॉक्सीमेटली LUFS था, जो कि -14 हो गया होगा। मैं यहाँ जाता हूँ, ये रहा, इसे मैंने राइट क्लिक किया, यहाँ से मैंने किया स्टैट फॉर नर्ड्स, इस पर क्लिक किया तो ये बता रहा है कि जी हाँ तकरीबन 5 डेसिबल दबाया गया है, यानी कि -9 के अराउंड जो थी इसकी LUFS थी, उसने 5 dB दबा के -14 कर दी है। अब जो भी आप YouTube पे यानी ये सुन रहे हो तो 5 dB दबा हुआ ही सुन रहे हो, तो दबे हुए के बाद भी जो बाकी रैप सॉन्ग्स आते हैं या बाकी दूसरे गाने आते हैं उनके मुकाबले 19-20 है या बहुत ज़्यादा फ़र्क है, बराबर है तो अच्छा हो गया, सब साफ सुन रहा है, बहुत अच्छा हो गया। बेस एकदम फ्लरिश जा रही है, ठीक है, बेस किसी इंस्ट्रूमेंट को तो नहीं खा रही, बहुत अच्छी बात है। Mastering is done, simple, easy, advanced. तो यहाँ पर लेक्चर फिलहाल समाप्त होता है और आपसे मैं गुजारिश करूंगा इसकी फाइनल साउंड क्वालिटी चेक करने के लिए आप स्पॉटिफाई पे जाइए, सर्च कीजिए Badshah, मेरी ईपी का गाना है, पूरी ईपी सुनिए। एक गाना और रहता है वो भी बहुत जल्दी आने वाला है, हो सकता है इस वीक या अगले वीक तक आ जाए। तो चैनल को तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे ही और किसी एक के साथ शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं किसी और लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.